साथियों, आप भीड़ देख सकते हो, जो भीम आर्मी के कार्यकर्ता भी हैं और ये भील प्रदेश जो आदिवासी परिवार के भी भाई हैं जो डटे हुए हैं। जब तक कार्तिक भील को न्याय नहीं मिल सके तब तक वह डटे रहेंगे, सरकार के खिलाफ जंग लड़ने के लिए तैयार है। साथियों, इसमें भील प्रदेश के और भीम आर्मी के कार्यकर्ताओं में भी एक महिला, जो कि बहुत सारी महिला भी शामिल है। और आप देख सकते हो रामप्रसाद डेंडोर जो सागवाड़ा विधायक हैं, जो भी आदिवासी परिवार से ही आते हैं और आदिवासी सिलेक्शन प्रणाली से जीते हुए हैं। हमारे जो दो विधायक है, राजकुमार रावत और रामप्रसाद डेंडोर, जो कि डूंगरपुर जिले और उदयपुर संभाग में हर आदिवासी की आवाज़ है, जो विधानसभा विधानसभा के अंदर आवाज़ उठा रहे हैं। तो साथियों, वो भी एक आदिवासी का हिस्सा है, आदिवासी के खून है, इसलिए वो कार्तिक भील को न्याय दिलाने के लिए हर हमेशा वहाँ तत्पर रहे हैं, डटे हुए हैं। आप देख सकते हो इस वीडियो में और कैसे कार्तिक भील के न्याय के लिए हर युवा अपनी अपनी बात को पेश कर रहे हैं और हर आदिवासी युवा को जागरूक कर रहे हैं। इसमें एक जय संगठन भी शामिल है, जिसमें मध्य प्रदेश से जय संगठन, जो कि आदिवासी परिवार का ही संगठन है, तो जय संगठन भी उतर चुका है। साथियों, कार्तिक भील के जो जो मांगे हैं, अगर वो सरकार नहीं मानती है तो बहुत बड़ा आंदोलन हो सकता है, महा आंदोलन हो सकता है। अभी तो कांति भाई आदिवासी ने भी कहा है कि ये तो अभी ट्रेलर है, पिक्चर और बाकी है। तो साथियों, ये ही होने वाला है। तो गवर्नमेंट से यही निवेदन है कि कार्तिक भील को न्याय दे।
इनके पास माइक भी नहीं होना चाहिए, ये प्रशासन की मंशा है। हम लोग मंच ले, माइक लेके आए थे, लेकिन हमारी गाड़ी पीछे, वो जो पीछे बैठे, जो खड़े भाई जो बैठ जाइए। मैं अपनी बात स्टार्ट करने से पहले आप लोग जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने चार तारीख को उदयपुर की एक सभा थी, वहां पर कार्तिक भील को न्याय दिलाने के लिए हमारे चार जिलों की आम सहमति बनी थी, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर, और वहां हजारों की संख्या में लोग आए हुए थे। वहां पर ही हमने अनाउंस किया था कि सात तारीख को हम लोग सिरोही चलेंगे। तो हमारे साथ में आज सैकड़ों गाड़ियां निकली थी, लेकिन सिरोही जिला प्रशासन और राजस्थान सरकार ने बैरिकेड लगा के हमारी बहुत सारी गाड़ियां रोक दी। अगर नहीं रोकी होती तो आज सिरोही के प्रशासन को भी पता चल जाता कि भील प्रदेश का कारवां क्या है। ये हमारा हमारे साथ में हो रहा है।
आपको पता होगा कुछ समय पहले कार्तिक भील का एक वीडियो चल रहा है, वो बोल रहे हैं कि आदिवासी भाइयों जागो, दलित भाइयों जागो, बहुत समय खराब आने वाला है। तो कार्तिक भील ने आप सभी को दो चार महीने पहले जगा दिया था। मैं कार्तिक भील के परिवार से माफी चाहता हूं, मैं उनका जो भी रिश्तेदार है उनसे माफी चाहता हूं। कार्तिक भील हमारे पास में दो बार आए थे और हम लोग बहुत व्यस्त होने की वजह से उनकी सारी बातें नहीं सुन पाए और हमें ऐसा लगता था कि कार्तिक भील थोड़े से बात अलग प्रकार के करते थे, जिसकी वजह से मजाक टाइप बात कर रहे हैं। और बहुत भोले इंसान थे वो, बहुत भोले, जिसकी वजह से पूरा समाज धोखे में रह गया और धोखे में रहते हुए कार्तिक भील के साथ में मार पिटाई करके मौत के घाट उतार दिया। और हमें यह भी अंदेशा है कि आपका, भैया मैं पांच मिनट लूंगा हूं, इतने दूर से आए, ठीक है। हमें यह भी अंदेशा है कि उनका एक वीडियो चल रहा है, उस वीडियो में आपके यहाँ का न जाने कौन संयम फयम लोड़ा है, हमको नहीं पता। संयम फयम लोड़ा होगा अशोक गहलोत का चाटुकार, हमको उससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन उसमें साफ कहा था कि उनके भाई ने भी कहा था कि मेरे घर पे ये लोग आए हैं और पूरा षड्यंत्र यहाँ के एम एल ए का है। और हमको यहाँ तक भी पता है कि कार्तिक भील का जो मकान बना हुआ है वहां पर बहुत भील कम है, शायद इक्के दुक्के मकान है, दलितों के भी मकान नहीं है। और वहां के जो जनरल लोग हैं वो चाहते थे कि यहाँ से ये भील हट जाए, दलित हट जाए और हमारा ही मकान बने। ये उनकी मंशा थी। और मुझे ये भी सूचना मिली है कि तीन करोड़ रुपए एक साल पहले कार्तिक भील को देने के लिए बात हुई थी कि आप यहां से जगह खाली करो। आप समझ रहे हो इस चीज को? तीन करोड़ रुपया कौन दे रहा था, यह भी एक लेटर में लिखा हुआ है। और आज तक सिरोही का पुलिस प्रशासन।
भाइयों को जय जोहार, जय जोहार। आज हमारे बीच में कार्तिक भाई भील आज नहीं रहा।
भील प्रदेश का बेटा श्री राजकुमार रोत बेटा हो तो ऐसे समाज के लिए हर आवाज़ को बुलंद करने में कोई कमी नहीं छोड़ रहा है।
उस आदमी को लगभग आप सभी जानते होंगे।
तो ऐसे बंदे को जय भीम से सैल्यूट करना चाहिए।
उस आदमी के लगभग दो ढाई साल से संकट था,
ऐसे युवा की ज़रूरत है जो कार्तिक भील के रात दिन एक कर दी है।
कोई जमीन का इशू था।
साथियों।
इस आदमी को हमेशा डराया जा रहा था, धमकाया जा रहा था, जान से मारने की धमकियां दी जा रही थी।
बैठ जाओ सभी साथी, इधर जाते तो मैंने बैठ जाओ, और भी साथी आते जा रहे, बैठ जाओ आप।
और अपने कार्तिक भाई के साथ हमारे गांव में भी ऐसे मैंने कई देखा इससे
आप लोग ऐसे बैठो भैया, भाई और भी जगह
कुछ लोग सोशल मीडिया से ऑनलाइन चला रहे हैं, चलाने दो।
जिसके हाथ पैर कहीं भी सब टूट जाता है, फिर भी वो भाई जिंदा होता है पंद्रह बीस दिन के बाद।
चला आरती तो लोग बैठ जाएंगे सारे।
और कार्तिक भाई का हाथ सिर्फ हाथ और पैर में लगी थी और कार्तिक भाई बारह दिन के बाद उसकी हत्या हो गई।
आ जाओ सभी साथी इधर आके बैठ जाओ।
तो आप एक बात समझो कि ये क्यों हुआ है, क्योंकि हम एस टी वाले, उनको पता है ये लोग चार दिन।